Student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you workbook of class 4, that is spring की workbook है ये, जिसमें आज आपको पढ़ाने वाले हैं lesson 2 drawing competition, कला प्रतियोगिता। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमसे करने के लिए कहा है draw a picture in space given. जो ये जगह आपको दी गई इसमें एक आपको चित्र बनाना है, जो अपनी मर्जी से आप कोई भी डायग्राम या कोई भी बढ़िया सा चित्र यहाँ पर आप बना सकते हो, उसकी ड्राइंग कर सकते हो। और लास्ट में इसमें ये कहा गया है कि जो भी आपने चित्र बनाया है उसके बारे में जो जानकारी आपको है वो इसमें लिखनी है। तो आप अपने हिसाब से जो भी चित्र चाहे वो यहाँ पर बना सकते हैं और उसके बारे में यहाँ पर जो भी आपको दो चार लाइनें लिखनी आती हों उनको लिख सकते हैं। देखते हैं इसमें आगे क्या है वो हम आपको करवाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है आइडेंटिफाइंग नाउन्स। आइडेंटिफाइंग मीन्स होता है, जैसे आइडेंटिफाइंग मीन्स होता है पहचान करना और नाउन मीन्स संज्ञा। तो जो ये टेबल एक हमको गिवन है इसमें जो संज्ञाएं हैं उनकी पहचान करनी है। संज्ञा इस मतलब है किसी व्यक्ति का नाम होगा, किसी जगह का नाम होगा या किसी चीज़ का नाम होगा। तो यहाँ पर देखो डेफिनेशन हमको गिवन है, name noun is the name of any person, place और थिंग। नाउन क्या होता है? किसी भी व्यक्ति का नाम, किसी जगह का नाम और किसी चीज़ का नाम होता है। जैसे प्रिया, रिया, ये देखो व्यक्ति का नाम है, कानपुर जगह का नाम है और पेंसिल चीज़ का नाम है। तो ये इतनी हमको एक टेबल गिवन है, इसमें बहुत से नाउन्स गिवन है और उनका हमको करना क्या, जो ये स्पेस गिवन है पर्सन में पर्सन लिखने हैं, प्लेस में प्लेस लिखने हैं और जो थिंग्स चीज़ें हैं वो आपको इसमें थिंग्स में लिखनी है। तो देखिएगा ये बैग, बैग क्या है, कोई चीज़ है तो वो हमें थिंग्स के कॉलम में यहाँ पर इस प्रकार से लिख देनी है। इसी प्रकार से लखनऊ क्या है, लखनऊ वो जगह है तो इस कॉलम में हमको लिख देना है। इसी प्रकार से कानपुर, कानपुर भी जगह है तो आपको इस कॉलम में लिख देना है। तो हम आपको पढ़ाई दे रहे हैं, आप इनको कर सकते हैं। देखो शबाना एक लड़की का नाम है, वो सॉरी ये हमने पर्सन के स्थान में लिख दिया। लखनऊ, लखनऊ आपको लिखना है प्लेस के कॉलम में, यहाँ पर गलत हो रहा है, यहाँ लिखेंगे लखनऊ, ठीक। तो ये पर्सन वाला कॉलम, इसमें पर्सन लिखेंगे। जैसे शबाना इसमें लिखनी है और आपको सुजाता लिखना है, इसमें कमल लिखना है, उसके बाद दीपक लिखना है, नूरी लिखना है और अजय लिखना है। ये इसमें पर्सन के कॉलम में लिखने हैं। उसके बाद प्लेस के कॉलम में आपको लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, आगरा, दिल्ली, ये आपको प्लेस के कॉलम में लिखने हैं। और जो चीज़ें इसमें हैं, एक बैग है, टेबल है, स्पून है, पेन है, बुक है और फैन है, ये थिंग्स के कॉलम में लिखने हैं। तो आप इसमें से सिलेक्ट करके इन तीनों कॉलम में भर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर क्या है। और four question, answer the following question. Answer the following question का मतलब है जो आपसे ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं इनके आपको जवाब लिखने हैं। जैसे write three nouns that are name of places. आपको कोई तीन नाउन यहाँ पर लिखने हैं जो जगहों के नाम हो। तो आप कोई भी तीन जगहों के नाम लिख दीजिएगा। आप लिख दीजिएगा कानपुर, आगरा लिख दीजिएगा, ठीक, दिल्ली लिख दीजिएगा। ये तीन जगहों के नाम हो गई। Write the three nouns that are name of person. किन्हीं तीन लोगों के नाम लिख दो। एक इसमें आप अपना ही नाम लिख सकते हो, एक आप अपने दोस्त का नाम लिख सकते हो, एक अपने दूसरे किसी क्लास के साथी का नाम लिख सकते हो। तो हम यहाँ लिखे दे रहे रवि, कबीर, मोहन, ये तीन पर्सन्स के नाम हो गए, ये भी नाउन्स होते हैं। और इसमें अगला सवाल पूछा गया हमसे, write three nouns that are name of things. किन्हीं तीन चीज़ों के नाम लिख दीजिएगा। तो जो चीज़ें तीन होती है, जैसे आप बुक्स लिख दीजिएगा, किताबें, पेन्स लिख दीजिएगा, पेंसिल्स लिख दीजिएगा, ये तीन चीज़ों के नाम हो गए। तो इस प्रकार से क्वेश्चन फोर किया जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव। फाइव क्वेश्चन है, read the paragraph and write the missing word text to each picture, next to each picture. इस पैराग्राफ को पढ़िएगा और प्रत्येक चित्र के बाद एक मिसिंग जगह यानी फिल इन द ब्लैंक्स है उसमें आपको भरिएगा। भरना क्या, वो जो चित्र छपा हुआ है उसी का नाम भरना है आपको। जैसे some children take a bus, तो आपको यहाँ पर बस लिखना है। कुछ बच्चे बस से स्कूल जाते हैं, go to school. Other children ride their cycle या बाइसिकल लिख दीजिएगा, C Y C L E. Some boys and girl ride in car with their parents, यहाँ पर पेरेंट्स भर देंगे। कुछ बच्चे कार से अपने पेरेंट के साथ स्कूल जाते हैं और some children live near by, और जो कुछ बच्चे स्कूल के पास रहते हैं वो कैसे चले जाते हैं, गो वॉकिंग, पैदल ही चले जाते हैं। ठीक, फिर इसमें हमसे ये भी पूछा गया there are some more nouns, इसमें कुछ नाउन्स हैं यानी व्यक्ति और प्लेसेस और जगहों और जगहों के नाम है वो हमारे इसमें और भी नाउन्स हैं, तो उनको भी इनसर्कल करना है यानी गोले में घेरना है। तो देखिएगा क्या है, एक नाउन आपका एक बस हो जाएगी, ठीक, इसको आप इनसर्कल कर सकते हैं। स्कूल एक जगह है, इनसर्कल कर सकते हैं। चिल्ड्रन बच्चे, ये नाउन है, और साइकिल ये भी नाउन है, कार ये भी नाउन है, पेरेंट्स भी हमारे नाउन ही होते हैं, और, और भी बहुत से इसमें हैं, तो खास खास हमने इनसर्कल कर दिए। इस प्रकार से क्वेश्चन फाइव किया जा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है, complete the sentence with the help of the words given in box. ये जो बॉक्स में आपको शब्द गिवन है, hello, fever, absent, definitely, guest, sweet, stood, second, called, competition, yes और ट्रीट, ये आपको फिल इन द ब्लैंक्स जो ये खाली जगह गिवन है इसमें फिलअप करने हैं। तो पढ़ते जाते हैं और अपने हिसाब से समझ के इसमें बढ़ते जाते हैं। यहाँ पर क्या दो लड़कियाँ आपस में बातचीत कर रही हैं और बातचीत किस पे कर रही हैं, ऊपर लिखी हुई है हेडिंग हमारे पास फोनिक कन्वर्सेशन। फोनिक कन्वर्सेशन का मतलब होता है फ़ोन पर बात कर रही हैं, आमने सामने नहीं है, फ़ोन पर बात कर रही हैं, तो ये फोनिक कन्वर्सेशन, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन कहा जाएगा, यानी फ़ोन पर बात कर रही है, टेलीफोन पर। तो देखिएगा सीबा, अब आप किसी को फ़ोन में लाते हो तो सबसे पहले क्या कहते हैं, हेलो। तो देखिए यहाँ पर हेलो लिखा हुआ, ये नंबर वन में भर देंगे, तो यहाँ भरेंगे hello. Can I speak Mamta, क्या मैं ममता से बात कर सकती हूँ? तो उधर से ममता क्या बोलती है, यस I am ममता, हाँ मैं ममता ही बोल रही हूँ। तो इसमें नंबर टू में इसको भर देंगे यस। फिर शिवा क्या कहती है, I am Shiva here, how are you, मैं सीमा मतलब शिवा बोल रही हूँ, हाउ आर यू, तुम कैसी हो। फिर उधर से ममता बोलती है, I am not fine, मैं ठीक नहीं हूँ, अर्थात मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आई हैव ए फीवर, हमें बुखार है, मुझे बुखार है, तो यहाँ पर आप फीवर भर देंगे। शिवा, ओ अच्छा, दैट्स भाई, इसीलिए यू वर अब्सेंट टुडे, आज आप अब्सेंट थी यानी स्कूल में नहीं आई थी, तो यहाँ पर अब्सेंट लिख देना आपको। फिर उधर से ममता बोलते yes I missed drawing competition today, आज हमने Drawing Competition मिस कर दी, यानी हमारी Drawing Competition छूट गई। तो इसमें जो भरना है हमको कंपटीशन भरना है, कंपटीशन टुडे। फिर शिवा क्या कहती, I have you to tell about the drawing competition, हमें, हमने तुम्हें फ़ोन Drawing Competition के बारे में बताने के लिए किया है, तो इसमें भरना है हमको called. I have called you to tell about, बताने के लिए, Drawing Competition यानी Drawing Competition के बारे में बताने के लिए हमने आपको फ़ोन किया है। फिर ममता कहती लेट मी गैस, मुझे अंदाज़ा था, you stood first in that, am I right, मुझे ये अंदाज़ा था कि आपने Drawing Competition में पहला स्थान लिया होगा, एम आई राइट, क्या मैं सही कह रही हूँ? तो उधर से शिवा कहती वो अरे ग्रेट यू, तुम तो बहुत महान हो, you guessed right, you guessed it right, तुमने सही गैस किया। देखो यहाँ उसने कहा था मेरा गैस, मेरा अंदाज़ा है, तो आप गेस्ट भर देंगे, इसमें यहाँ पर गेस्ट गिवन है। You guessed right, G U E double S E D, guessed it right, तुमने सही गैस किया है। और आगे भी इसमें कुछ और हैं।
फिर देखिए वो कहती बॉब, हाँ नहीं बॉब नहीं, ममता क्या कहती who stood second and third, कौन सेकंड एंड थर्ड आया। तो इसमें देखिएगा यहाँ पर स्टूड लिखा हुआ है, ये stood first, stood second, stood third, तो हु स्टूड सेकंड, तो इसमें भरेंगे हम स्टूड। तो शिवा कहती है John stood second and Mamta stood, Manjeet stood third. इसमें सेकंड भी लिखा हुआ है यहाँ पर ये, तो इस सेकंड यहाँ पर आ जाएगा कि जॉन सेकंड आया और मंजीत थर्ड आया। तो अब ममता क्या कहती I will take a from all of you, मैं तुम सबसे मिठाई खाऊंगी, यानी मिठाई ले लूँगी। तो यहाँ पर देखो स्वीट लिखा हुआ है, तो इसमें आप भरेंगे स्वीट। फिर शिवा कहती भाई नॉट, अरे क्यों नहीं, I will give you a treat, I will give, I will definitely give you treat, मतलब हम ऐसा ही करेंगे, निश्चित रूप से हम आपको मिठाई खिलाएंगे। तो D E F I N I T E L Y, definitely मैं आपको निश्चित रूप से मिठाई खिलाऊंगी। और लास्ट बचा हुआ एक हमारे पास treat, Mamta so treat of you, तो इसमें भर देंगे हम ट्रीट। तो इस प्रकार से ये पूरी फिल इन द ब्लैंक्स जो गिवन थी, जिसमें शब्द दिए गए थे, वो हमने इसमें कम्प्लीटली भर दिए। देखते इसमें इस एक्सरसाइज में नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन क्या है। लास्ट क्वेश्चन इसमें ये read the poem encircle the word which have come in the given poem. ये एक पोएम हमको गिवन है यहाँ पर, इसी को पढ़ना है और यहाँ पर जो शब्द दिए उनको इंसर्कल यानी गोले में घेरना जो इस पोएम में आए हैं। तो कम लिटिल चिल्ड्रन, आओ छोटो बच-, छोटे बच्चों, कम टू मी, मेरे पास आओ। वी विल लर्न इंग्लिश, हम इंग्लिश सीखेंगे। वी विल टॉक, हम बोलेंगे। वी विल संग सिंग, हम गाएंगे। बट ओनली इन इंग्लिश, लेकिन इंग्लिश में ही। तो वो ये कोई मैडम होंगे जो बच्चों से कह रही हैं आइए हम लोग इंग्लिश बोलना गाना इंग्लिश में सीखते हैं जो भी है। तो अब देखो यहाँ इंग्लिश लिखा है तो केक, बेल, चाइल्ड और लाफ, ये कोई नहीं आया, तो इंग्लिश आया तो इंग्लिश को आप इनसर्कल करें। इसमें से कम आया है और सिंग आया है और रीड इसमें नहीं आया, इसमें लिटिल आया है, टाक आया है और लर्न आया है। लर्न ये लिखा हुआ है, टाक ये लिखा हुआ है, लिटिल ये लिखा हुआ है, तो ये शब्द आए हैं। यहाँ चिल्ड्रन चाइल्ड लिखा हुआ है लेकिन यहाँ चिल्ड्रन लिखा हुआ है, तो उसको इस पोएम के आधार पर इंसर्कल नहीं कर सकते। तो ये थी चैप्टर 2 Drawing Competition की एक्सरसाइजेज जो वर्कबुक में थी, हमने आपको कम्प्लीटली करवा। आशा करता हूँ आपने समझ पाए होंगे। इस क्लास में इतना ही। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।